नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है डॉक्तर नीलम शर्मा, इस वीडियो में हम डिसकस करेंगे कि इकोथराल टैबलेट का उपयोग किन कंडिशन्स में किया जाता है, इकोथराल टैबलेट को कैसे लेना चाहिए और इकोथराल टैबलेट की वज़े से क्या साइड इफेक्स हो सकते हैं, और यह भी डिसकस करेंगे कि इकोथराल टैबलेट को लेते समय क्या क्या सावधानिया रखनी चाहिए, Echothral एक brand name है Echothral tablet के अंदर salt composition azithromycin होता है Echothral tablet 250 mg व 500 mg की strength में available है Echothral tablet एक antibiotic दवा है Echothral tablet का उप्योग शरीर में bacterial infection होने पर किया जाता है जैसे फेफरों में bacterial infection होने पर, pneumonia होने पर, खासी होने पर, पेट में infection होने पर, ताइफाइड होने पर, दातों या मसूरों में infection होने पर, जोडों या हड्डियों में infection होने पर, पेशाब में infection होने पर और कान नाग गले या तवचा पर infection होने पर डॉक्टर Echothral tablet को लेने की सला दे सकता है इसके अलावा तवचा पर कोई फोडा फुनसी होने पर वचा पर कोई घाव होने पर या तवचा पर कोई इंफेक्शन होने पर भी डॉक्तर इकोथराल टैबलेट को लेने की सला दे सकता है शरीर में इंफेक्शन होने पर बुखार हो सकता है इसलिए बुखा दे सकता है। साइड इफेक्स की बात करें तो वैसे तो ज्यादातर व्यक्तियों में इकोथराल टैबलेट की वजह से कोई साइड इफेक्स नहीं होते हैं। लेकिन कुछ पसेंट व्यक्तियों में इकोथराल टैबलेट की वजह से कुछ साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं. जैसे उल्टी आना, उल्टी आने का मन होना, बधजमी होना, भूप कम लगना, वचा पर रैशिस होना, वचा पर खुजली होना, मुह का स्वाद खराब होना, पेट में दर्ध होना, सिरदर्ध होना और दस्थ होना आदी साइड इफेक्स इकोथराल टैबलेट की वजह से हो सकता है, इसलिए यदि किसी व्यक्ति को इकोथराल टैबलेट को लेते समयत वचा या आँखों का पीला पढ़ना, पेरों में सूजन होना और पेट में दर्ध होना आदी लक्षन होते हैं, तो ऐसी स्थिती में तुरंत ही डॉक्टर से परामर्ष लेना चाहिए, अब हम ड और पर 12 साल से अधिक उम्र के ज्यादातर व्यक्तियों को डॉक्तर इकोथराल 250 mg टैबलेट को दिन में दो बार लेने की सलाह देते हैं, या इकोथराल 500 mg टैबलेट को दिन में केवल एक बार ही लेने की सलाह देते हैं, इकोथराल टैबलेट को डॉक्तर तीन दिन से लेकर पाँच दिन तक लगातार लेने की सलाह दे सकते हैं। इकोथराल टैबलेट की डोज उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती है। इसलिए आपको इकोथराल टैबलेट को आपके डोक्तर द्वारा बताई गई दोज में ही लेना चाहिए। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है, तो कृप्या वीडियो को लाइक करना वचैनल को सब्सक्राइब करना न भूले। अब हम डिसकस करेंगे कि इकोथराल टैबलेट को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए। इकोथराल टैबलेट को केवल उतने समय के लिए ही लेना चाहिए। जितने समय के लिए आपके डॉक्तर ने इकोथराल टैबलेट को लेने की सला दी है। क्योंकि लगातार ज्यादा लंबे समय तक about the tablet को लेने से एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस हो सकता है। और एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस होने पर वो एंटीबायोटिक दवा आपके शरीर में काम नहीं करेगी। और Ekothral Tablet को अपनी मर्जी से पहले बंद कर देने से आपका infection वापिस आ सकता है इसलिए Ekothral Tablet को केवल उतने समय तक ही लेना चाहिए जितने समय के लिए आपके डौक्टर ने Ekothral Tablet को लेने की सलाह दी है इकोथराल टैबलेट वाइरल इंफेक्शन होने पर जैसे जुखाम या फ्लू होने पर प्रभावी नहीं होती है अगर किसी व्यक्ति को लिवर की कोई समस्या है तो ऐसे व्यक्तियों को इसके बारे में डॉक्तर को बताना चाहिए क्योंकि लिवर की बीमारी से पीडित व्यक्तियों के लिए इकोथराल टैबलेट को लेना रेक्मेंडेड नहीं होता है वैसे इकोथराल टैबलेट प्रेगनेंट महिलाओं को कोई नुक्सान नहीं पहुचाती है लेकिन केवल ज्यादा जरूरत पढ़ने पर ही डॉक्तर प्रेगनेंट महिलाओं को इकोथराल टैबलेट को लेने की सलाह देते हैं स्तनपान करा रही महिलाओं के लिए इकोथराल टैबलेट का सेवन करना रेक्मेंडेड नहीं है इसलिए प्रेगनेंट महिलाओं और स्तन्पान करा रही महिलाओं को इकोथराल टैबलेट को डॉक्तर की सलाह के बिना नहीं लेना चाहिए। वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका इकोथराल टैबलेट से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप कमेंट करके पुछ सकते हैं